नमस्कार दोस्तों, डेट आज की देखो 20 नवंबर 2024 है। स्वागत है आपका editorial discussion में। डिस्कशन हम स्टार्ट करें उससे पहले देखो, मेरे पास ना दो तीन लोगों का मेल आया पिछले दो तीन दिनों में। उन्होंने बोला कि सर डर लग रहा है कि शायद ये जो अटेम्प्ट है वो भी ख़राब हो जाए। देखो पहली तो बात, अभी तो यार छः महीने बचे हैं, अभी से ये सोचना कि अटेम्प्ट ख़राब हो जाएगा या तो बहुत ही बेकार है। मतलब हो सकता है कि पास्ट में कुछ ब्रेक आया हो, पढ़ाई में कंसिस्टेंसी ना बनी हो, कुछ भी हो सकता है, खुद की गलती हो या फिर सर्कमस्टांसेस ऐसी हो गई हो, लेकिन उन सबको इग्नोर करो। अभी छः महीने बचे हैं, छः महीने में तो अभी भी मेंस प्री दोनों अच्छे से तैयार हो सकता है। बजाय इसके कि पास्ट के बारे में सोचो कि पास्ट में पढ़ाई नहीं की, छः महीने अच्छे से पढ़ो और अपना बेस्ट दोगे इस अटेम्प्ट में, 2025 वाले अटेम्प्ट में, तो बढ़िया रिजल्ट आ सकता है। ऐसा कुछ नहीं है अभी, तो यूं मत सोचिए। आर्टिकल्स देख लेते हैं जो आज हमको डिस्कस करना है। वैसे देखो आपको एक बात बताता हूँ, आर्टिकल्स तो अभी चलो बताता हूँ। अभी ना मेरी ना एक दोस्त से बात हो रही थी, यहाँ पे पड़ोसी हैं, तो आजकल आपको पता है कबूतर बहुत ज़्यादा हो गए हैं। तो ना वो दोस्त बोलता है कि यार मैंने एक चीज़ सीखी, तो वो चीज़ आपके साथ शेयर करता हूँ। जो दोस्त था ना, उस दोस्त के घर की बालकनी में ना कबूतर डेली की डेली ना घोंसला बनाने की कोशिश कर रहे थे, डेली की डेली। तो जो दीदी आती उसके घर में सफाई करने के लिए, वो ना घोंसला जो भी थोड़े बहुत तिनके, क्योंकि डेली सफाई होती है तो एक दिन में तो घोंसला बनता नहीं है, तो तिनके होते हैं 20-25 तिनके मान लो, घोंसले की शुरुआत मान लो आप, 20-25 तिनके कबूतर इकट्ठा करते और जो दीदी सफाई करती उसके घर में वो डेली वो तिनके हटा देती वहां से। तो ना डेली की डेली ऐसा ही चलता रहा कई दिन तक लगातार। वो कबूतर डेली प्रयास करते, वो दीदी डेली सफाई करती, वो 20-25 तिनके जो इकट्ठा होते वो वहां से सफाई हो जाती तो वो चले जाते। अगले दिन सुबह वो फिर से तिनके इकट्ठा करने स्टार्ट करते। तो मतलब जानते हो क्या है? मतलब ये है कि ना हम इंसान बहुत ज़्यादा दिमाग लगा लेते हैं। अभी तो छः महीने बचे हैं, अभी से इतनी टेंशन क्या होगा, पहले करे तो सही, अपना कर्म तो करें छः महीने तक, वो तो बाद की सोचेंगे क्या होगा। कर्म हम कर नहीं रहे हैं कबूतरों की तरह, सोच पहले रहे हैं, सोचते ज़्यादा हैं, काम कम करते हैं। यही दिक्कत है आज के समय में सबसे ज़्यादा। चलो अब आर्टिकल्स डिस्कस करते हैं। चार इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल डिस्कस करेंगे ईयू का जो कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म है ना, इसके अगेंस्ट इंडिया को कैसे जवाब देना चाहिए। दूसरा आर्टिकल, दिल्ली में पोल्यूशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है, इससे संबंधित। तीसरा आर्टिकल सेक्स वर्कर्स के मेंटल हेल्थ चैलेंजेस, और चौथा आर्टिकल एनवाई टाइम्स का है।
रशिया का न्यूक्लियर गैम्बल। डिस्कशन स्टार्ट करें उससे पहले कोट देख लीजिए। डॉक्टर बी आर अंबेडकर का कोट है, law and order are the medicine of the body politic and when the body politic get sick medicine must be administered. इसमें ना बॉडी को ना सोसाइटी से कंपेयर किया जाता है, मेटाफर है, मतलब जो जैसे हमारी बॉडी है ना, हमारा शरीर है, उसको सोसाइटी से कंपेयर किया जाता है। जैसे देखो बॉडी बीमार होती है ना तो हम क्या करते हैं, हम मेडिसिन लेते हैं। जैसे ही इलनेस आती है, बुखार वगैरह होता है तो हम दवाई लेते हैं, दवाई कड़वी होती है, अच्छी नहीं लगती। उसी प्रकार से देखो सोसाइटी में अंबेडकर कहते हैं सोसाइटी में जब सोशल इल्स है ना, सोसाइटी की प्रॉब्लम्स हैं, सोशल एविल्स हैं, जैसे डिस्क्रिमिनेशन है, छुआछात है, ये सब चीजें जो हैं ये क्या हैं, ये बीमारी की तरह हैं। तो बीमारी को ठीक करने के लिए ना लॉ एंड ऑर्डर को इन्फोर्स करना जरूरी है। लॉ एंड ऑर्डर एक दवाई के समान है, तो लॉ एंड ऑर्डर इन्फोर्स करेंगे ना तो ये जो बीमारी है ना, सोशल इल्स हैं, इनको ठीक किया जा सकता है, जैसे दवाई लेने पर बॉडी ठीक हो सकती है। तो ये बात अंबेडकर ने बोली थी। तो एक प्रकार से ना वो ये कहना चाहते हैं जो लीगल एक्शंस है ना उनसे सोशल प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया जा सकता है, जैसे एक कड़वी दवाई की सहायता से बॉडी को ठीक किया जा सकता है, उसी प्रकार से जब लीगल एक्शन लेंगे तो जाहिर तौर पे वो कड़वा होगा, लेकिन वो जरूरी है सोसाइटी को ठीक करने के लिए, यानी बॉडी को ठीक करने के लिए। तो ये इनका कोट था। अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन में first important article carbon border adjustment mechanism से संबंधित है। आपने सिलेबस में जीएस पेपर थ्री के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आपने यूरोपियन यूनियन का जो ये कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म है ना, इसके बारे में सुना होगा, पहले भी हमने इनको इसके बारे में डिस्कस किया है, लेकिन जल्दी से थर्टी सेकेंड में बता देता हूं फिर से। यूरोपियन यूनियन ने यह बोला है कि एक जनवरी दो हज़ार छब्बीस से ना हम दूसरे देशों से यूरोपियन यूनियन में जो स्टील, सीमेंट, इलेक्ट्रिसिटी, आयरन ये सब इंपोर्ट होगा ना, तो ना इस पे हम टैरिफ लगाएंगे, टैक्स लगाएंगे, कार्बन टैक्स। जैसे इंडिया की कोई कंपनी है ABC, ABC company European Union के किसी देश में स्टील बेच रही थी, तो अब वो स्टील यूरोपियन यूनियन के देश में महंगा बिकेगा क्योंकि यूरोपियन यूनियन इंडिया की कंपनी से इंपोर्ट होने वाले स्टील पर कार्बन टैक्स लगाएगा। क्यों लगाएगा? यूरोपियन यूनियन का लॉजिक ये है, देखो हमारे देशों में ना जो कंपनीज हैं जो स्टील आयरन वगैरह प्रोड्यूस करती हैं, वो तो देखो जितना कार्बन एमिट करती हैं ना तो उतने ही वो कार्बन एमिशन के सर्टिफिकेट परचेज कर लेती हैं।
लेकिन इंडिया जैसे देशों में क्या होता है, स्टील प्रोड्यूस करने वाली जो कंपनीज है ना, जैसे एबीसी कंपनी है, वो दब के कार्बन एमिशन करती है, लेकिन कोई सर्टिफिकेट परचेज नहीं करना पड़ता। तो इसका मतलब इंडिया में स्टील प्रोड्यूस करना सस्ता है, यूरोपियन यूनियन में महंगा है। इसी वजह से इंडिया से स्टील अगर इंपोर्ट करेंगे तो हम कार्बन टैक्स लगाएंगे। ये है कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म। ये तो देखो सुर्खियों में है, लेकिन दो और चीजें सुर्खियों में हैं, ये आपने नहीं सुनी होंगी शायद, जिसमें से एक है corporate sustainability due diligence directive. इसका मतलब क्या है corporate sustainability due diligence directive? अब जैसे देखो बांग्लादेश है, बांग्लादेश की किसी फैक्ट्री में टेक्सटाइल यानी कपड़ों की फैक्ट्री है, वहां पे चाइल्ड लेबर हो रही है या फिर बहुत कम वेजेस दे रहे हैं, वर्किंग कंडीशंस काफी पुअर हैं। पहले वो कंपनी यूरोपियन यूनियन के किसी मेंबर कंट्री को अपना सामान बेच रही थी, बट यूरोपियन यूनियन ने अपनी कंपनीज को बोला कि दूसरे देशों की ऐसी कंपनी से आप सामान मत परचेज कीजिए, जैसे ये बांग्लादेश की टेक्सटाइल कंपनी है जहां पे बच्चों से लेबर करवाई जाती है, वेजेस बहुत कम है, तो जहां पे मतलब ह्यूमन राइट्स का वायलेशन वगैरह होता है ना, तो उस कंपनी से आप सामान मत परचेज कीजिए। ये है corporate sustainability due diligence directive. फिर एक नेक्स्ट है, ये भी आपने नहीं सुना होगा, यूरोपियन यूनियन डिफोरेस्टेशन रेगुलेशन। इसका मतलब ये है, यूरोपियन यूनियन ने ये बोला है कि दूसरे देशों से ना, दूसरे देशों से उनकी कंपनी से आप ऐसे प्रोडक्ट्स मत परचेज कीजिए जिनको उगाया गया है डिफोरेस्टेड लैंड पे, जैसे कॉफी है, कॉफी प्लांटेशन है, अगर देखो पेड़ों को काट के जमीन खाली की गई और वहां पे कॉफी की प्लांटेशन की गई, तो फिर उस कॉफी, उस कॉफी को आप परचेज मत कीजिए। डिफोरेस्टेशन को एड्रेस करने के लिए ये रेगुलेशन है, यूरोपियन यूनियन डिफोरेस्टेशन रेगुलेशन। अब देखो एक चीज आप देखोगे, यूरोपियन यूनियन के तीनों जो ये कानून है ना, ये CBAM, corporate sustainability due diligence directive दूसरा, और तीसरे नंबर पे यूरोपियन यूनियन डिफोरेस्टेशन रेगुलेशन, तीनों का जो असर हो रहा है वो यूरोपियन यूनियन के बॉर्डर के बाहर दूसरे देशों पे हो रहा है। इसीलिए इंडिया ने यूरोपियन यूनियन के इन लॉज को बोला आर्बिट्ररी। इंडिया ने बोला भाई जो मन में आया वो डिसाइड कर रहे हो क्या, पता भी है कितना नुकसान होगा आपके इन कानूनों से डेवलपिंग कंट्रीज को। जैसे आप एग्जांपल देखिए, इंडिया का टोटल जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट होता है ना, उसमें 20.33% एक्सपोर्ट तो देखो यूरोपियन यूनियन को होता है, और ये टोटल एक्सपोर्ट में आयरन, स्टील, जिन पर ये कार्बन टैक्स लगाएगी ना यूरोपियन यूनियन, वो देखो 25.7% कंट्रीब्यूट करते हैं। जो सबसे ज्यादा इफेक्ट होंगे इस CBAM से वो है आयरन एंड स्टील।
तो ना इस वजह से, क्योंकि देखो इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो प्रभावित होगा यूरोपियन यूनियन में, इस वजह से ना अभी जो बाकू में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग हुई ना, इसमें इंडिया ने बोला ये जो CBAM है यूरोपियन यूनियन का, ये डिस्क्रिमिनेटरी है। और इंडिया ने ये भी बोला कि जो डेवलपिंग कंट्रीज है ना उनको मिल के रिस्पॉन्स देना चाहिए यूरोपियन यूनियन के इस CBAM के अगेंस्ट। बट देखो आज के इस आर्टिकल में ना राइटर ये बोलते हैं, इंडिया ने देखो क्रिटिसाइज तो किया यूरोपियन यूनियन के इस CBAM को, बट इंडिया के आर्गुमेंट्स इतने अच्छे नहीं थे। अगर इंडिया अच्छे आर्गुमेंट्स नहीं देगा ना इसके अगेंस्ट, तो इंडिया की जो क्रेडिबिलिटी है वो खराब हो जाएगी। इंडिया को ये समझना चाहिए कि भाई सारे डेवलपिंग कंट्रीज पहली तो बात यूरोपियन यूनियन को सामान नहीं बेच रहे हैं, इंडिया बेच रहा है, इंडिया की इकोनॉमी चलो ठीक परफॉर्म कर रही है, बाकी डेवलपिंग कंट्रीज यूरोपियन यूनियन को सामान नहीं भेज रहे हैं। तो ये जो CBAM है ना, ये सभी देशों को, सभी डेवलपिंग कंट्रीज को इक्वली अफेक्ट नहीं कर रहा है जितना इंडिया को कर रहा है। सभी देश क्लाइमेट चेंज से उतने प्रभावित भी नहीं है, कुछ देश क्लाइमेट चेंज से ज़्यादा प्रभावित है, मतलब क्लाइमेट चेंज का ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट उन पर हो रहा है, और कुछ देशों पर क्लाइमेट चेंज का जो इंपैक्ट है थोड़ा कम हो रहा है। राइटर कुछ अच्छे आर्ग्यूमेंट्स देते हैं और बोलते हैं कि देखो ये आर्ग्यूमेंट्स इंडिया को देने चाहिए डेवलप कंट्रीज को। जैसे सबसे पहली चीज़, अभी जो डेवलपिंग कंट्रीज है ना, वो देखो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करते हैं जो बिकते हैं डेवलप कंट्रीज में। जैसे अब स्टील ही मान लीजिए, स्टील इंडिया की किसी कंपनी ने मैन्युफैक्चर किया और एक्सपोर्ट कर दिया यूरोपियन यूनियन में या फिर यूएसए में। अब काफ़ी एमिशन हुआ था स्टील को प्रोड्यूस करने में, लेकिन वो प्रोडक्ट जो है वो एक्सपोर्ट हो गया डेवलप कंट्री में। तो राइटर ये बोलना चाहते हैं कि देखो हमें पनिश किया जा रहा है ऐसे एमिशंस के लिए जिसका कंजम्पशन तो डेवलप कंट्री में होगा। हम हमारी कंपनी ने तो सिर्फ उस प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर किया था, कंज्यूम तो वो डेवलप कंट्री में हुआ ना, वो एक्सपोर्ट हो गया था, वो एक्सपोर्ट हो गया था। तो जो प्रोडक्ट यूज डेवलप कंट्री में हुआ, यहां से एक्सपोर्ट हो गया था, इवन उस प्रोडक्ट के एमिशन के लिए हमें दोषी ठहराया जा रहा है, हमें पनिश किया जा रहा है। पहली तो चीज ये है, पहला आर्ग्यूमेंट। फिर देखो दूसरा आर्ग्यूमेंट राइटर ये देते हैं, इंडिया को एक बात यूरोपियन यूनियन के सामने ये रखनी चाहिए कि भाई आपने ना एक टारगेट रखा था कि 2020 आते आते 1990 के लेवल में, 1990 में जो आपका एमिशन था उसे आप 20% कम कर दोगे। बाद में आपने ये टारगेट अपडेट कर दिया था, बाद में आपने एमिशन को 55% तक कम करने की बात कही थी जितना एमिशन 1990 में था।
तो पॉइंट आप समझिए, ये यूरोपियन यूनियन की ये जो दो चीज़ें हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, कितना इन्होंने टारगेट रखा था, लेकिन पॉइंट समझिए, पॉइंट इंपॉर्टेंट है। पॉइंट ये है कि जब देखो यूरोपियन यूनियन को ट्रांजिशन करना होता है एमिशन कम करने के लिए तो तो वो इतना लंबा लंबा टाइम पीरियड लेते हैं, बारह सालों का, बीस सालों का। और जो डेवलपिंग कंट्रीज को एमिशन कम करने की बात आई तो सीधा इन्होंने बोल दिया कि हम तो कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म लागू करेंगे। और भाई डेवलपिंग कंट्रीज को तो टाइम दो, आपने उनको तो टाइम दिया नहीं, खुद खुद को एमिशन कम करना था तो आप पंद्रह साल ले रहे हो, हाँ धीरे धीरे ट्रांजिशन करेंगे, अभी टेक्नोलॉजी नहीं है, धीरे धीरे लाएंगे। जबकि डेवलपिंग कंट्रीज को आप टाइम ही नहीं दे रहे हो, उनको तो आप एक साल दो साल का टाइम दे रहे हो और ये बोल रहे हो कि बस एक दो साल का टाइम है आपके पास में, अब आप ज्यादा एमिशन प्रोड्यूस करोगे और हमें ये स्टील वगैरह एक्सपोर्ट करोगे तो उस पर हम कार्बन टैक्स लगाएंगे। ये तो गलत चीज है ना। डेवलपिंग कंट्रीज को भी ट्रांजिशन के लिए वक्त चाहिए, वक्त दो उनको, इतना जल्दी ये CBAM वगैरह मत इंप्लीमेंट करो। नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट, और एक चीज देखो, यूरोपियन यूनियन जो इस कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म से कार्बन टैक्स इकट्ठा करेगी ना, उसको यूज किया जाएगा next generation EU recovery tool के लिए। इसके अलावा कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म को इंप्लीमेंट करने के लिए, इन कामों के लिए कार्बन बॉर्डर टैक्स का पैसा यूज किया जाएगा। तो राइटर बोलते हैं यार उस पैसे का तो कम से कम आप यूज करो ना डेवलपिंग कंट्रीज की टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करने के लिए, डेवलपिंग कंट्रीज की कैपेसिटी को बिल्ड करने के लिए, वहां पे आप इस पैसे का यूज कीजिए। आप तो कार्बन बॉर्डर टैक्स का पैसा अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हो, तो ये भी गलत है। फिर नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट में राइटर ये बोलते हैं, अगर देखो यूरोपियन यूनियन टैक्स लगा रहा है ना डेवलपिंग कंट्रीज या फिर दूसरे देशों से इंपोर्ट होने वाले इन प्रोडक्ट्स पे, जैसे स्टील, सीमेंट इत्यादि, तो डेवलपिंग कंट्रीज को बिना यूरोपियन यूनियन से इंपोर्ट होने वाले माल पर टैक्स लगा देना चाहिए, लेकिन वो कार्बन बॉर्डर टैक्स ना हो, वो हो equity based accounting. Equity based accounting मतलब तीन चार चीजें कंसीडर की जाएं। जैसे देखो, ये देखा जाए कि जिस देश से माल इंपोर्ट हो रहा है उसकी पर कैपिटा जीडीपी में, फॉर एग्जांपल यूरोपियन यूनियन की कोई कंपनी है, वो इंडिया में माल भेज रही है, तो कितना टैक्स लगेगा इस बात पर डिपेंड करेगा कि यूरोपियन कंट्री जो उसकी कंपनी जो इंडिया में माल भेज रही है ना, वहां पे क्या पर कैपिटा जीडीपी है और इंडिया में पर कैपिटा जीडीपी क्या है, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, रिलेटिव है, समझ गए, रिलेटिव पर कैपिटा जीडीपी। मान लीजिए जर्मनी ने सामान भेजा, जर्मनी की कंपनी ने इंडिया में सामान भेजा, तो पहला फैक्टर ये कंसीडर किया जाएगा जर्मनी में पर कैपिटा जीडीपी और इंडिया में पर कैपिटा जीडीपी, दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है। फिर ये देखा जाएगा इंडिया में पर कैपिटा एमिशन और जर्मनी में पर कैपिटा एमिशन, दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है। Relative gain from trade, Germany को कितना रिलेटिव गेन होगा इस ट्रेड से जो इंडिया में सामान भेजा जा रहा है। सबसे लास्ट में relative avoided emission through trade, जो ये ट्रेड हो रहा है इससे रिलेटिवली कितना एमिशन अवॉइड होगा। तो ये चार चीजें देखी जाएं, चार चीजों को कंसीडर करके फिर जो कंपनी इंडिया में सामान भेज रही है उस पर फिर टैक्स लगाया जाए। यह डेवलपिंग कंट्रीज का जवाब होना चाहिए यूरोपियन यूनियन के कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म के अगेंस्ट। इन्होंने तो कुछ भी नहीं देखा, बट डेवलपिंग कंट्रीज ये चार चीजें देख सकती हैं। इसे बोला गया है राइटर के द्वारा ईबीए, इक्विटी बेस्ड अकाउंटिंग। मतलब पॉइंट समझ गए ना, यूरोपियन यूनियन के कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म का जवाब डेवलपिंग कंट्रीज ईबीए से दे सकते हैं, जिसमें ये चार चीजों को कंसिडर करते हुए यूरोपियन यूनियन से इंपोर्ट होने वाले माल पर टैक्स लगाया जाए। लास्ट में राइटर ये बोलते हैं, देखो ये कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म है ना, ये सारे कंसेप्ट्स को इग्नोर कर देता है, जैसे कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करना वैसे तो देखो सबको सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन कॉमन नहीं है। ये भी देखा जाएगा लास्ट में इस लाइन में ना, common but differentiated responsibility and respective capability भी है, ये वर्ड मत भूल जाना, रिस्पेक्टिव कैपेबिलिटी। तो ये कंसेप्ट बोलता है जिम्मेदारी तो सबकी है क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करना, बट देखो डेवलप कंट्रीज की ज्यादा है, डेवलपिंग कंट्रीज की कम है, क्योंकि हिस्टोरिकली वही रिस्पॉन्सिबल है एमिशन के लिए और डेवलपिंग कंट्रीज की उतनी कैपेबिलिटी भी नहीं है। तो कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म इस कंसेप्ट को इग्नोर करता है। इवन कंपनसेटरी जस्टिस के कंसेप्ट को भी इग्नोर करता है कि कंपनसेशन देने की आवश्यकता है उन कंट्रीज को जो भुगत रहे हैं, किसके कारण, डेवलप कंट्रीज के कारण। एमिशन तो उन्होंने ही किया ना, तो कंपनसेशन देने के लिए तैयार नहीं है। कुल मिला के देखो ये CBAM की सहायता से ना यूरोपियन यूनियन दूसरे नॉन यूरोपियन कंट्रीज को डराना चाहते हैं और खुद मोरल ग्राउंड्स गेन करके क्लाइमेट लीडर बनना चाहते हैं। तो इंडिया को अच्छे अच्छे आर्गुमेंट्स प्रेजेंट करने चाहिए इनको एक्सपोज करने के लिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, एनसीआर में ना पोल्यूशन क्राइसिस से संबंधित है। आप सिलेबस में जीएस पेपर थ्री के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? कंटेस्ट देखो ये है, मंडे को यानी 18 नवंबर 2024 को ना दिल्ली में एवरेज <clears throat> एयर क्वालिटी इंडेक्स था 488 और कुछ जो प्राइवेट स्टेशंस थे वो तो रिकॉर्ड कर रहे थे कि एयर क्वालिटी इंडेक्स हजार तक पहुंच चुका है और होना कितना चाहिए जीरो से 50 के बीच में। तो सोच के देखिए कितना ज़्यादा जो पॉल्यूशन है बढ़ चुका है आज के समय में। दिल्ली में सांस लेना मुश्किल हो रहा है, बच्चों पर बूढ़ों पर कितना ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, आप सोच के देखिए। पिछले कुछ सालों में करोड़ों रुपए इन्वेस्ट कर दिए एयर क्वालिटी को मेजर करने के लिए, टेक्नोलॉजी को फिक्स करने के लिए, हवा को क्लीन करने के लिए। रिजल्ट क्या निकला? कुछ भी नहीं निकला। 2016 से लेके अभी तक ना सिर्फ देखो दो साल ऐसे रहे हैं जिनमें एयर क्वालिटी इंडेक्स जिन दिनों सीवियर था ना, मतलब जितने दिन तक एयर क्वालिटी इंडेक्स सीवियर था वो दिन सिंगल डिजिट में हो, जैसे आठ, नौ, ऐसे 2016 से लेके अभी तक सिर्फ दो साल रहे हैं। फॉर एग्जांपल 2017 में या फिर 2018 में दो साल तक जो जब air quality index severe category में था तो ऐसे दिन सिर्फ सात रहे, आठ रहे, सिंगल डिजिट में रहे। बाकी तो देखो हर साल नंबर ऑफ डेज जब air quality index severe category में होता है वो number of days double digit में है। बट थोड़ी राहत की बात यह है 2016 में ना साल में कम से कम 200 दिन ऐसे थे जब air quality index poor category में था, लेकिन ना अब ये नंबर ऑफ डेज घट के हो गए हैं कितने, 121। 2024 में सिर्फ 121 दिन ऐसे हैं जब एयर क्वालिटी इंडेक्स 201 से 300 के बीच में, यानी पुअर कैटेगरी में। इसके बाद राइटर बोलते हैं देखो दिल्ली में ना और आसपास के रीजन में जो मेट्रोलॉजिकल कंडीशंस हैं, हवा कितनी चल रही है और टेम्परेचर कैसा है, टेम्परेचर में वेरिएशन कैसी है, ह्यूमिडिटी कैसी है, ये जो मेट्रोलॉजिकल कंडीशंस है ना ये आने वाले समय में भी एक बड़ा रोल प्ले करते रहेंगी एनसीआर रीजन में पोल्यूशन लेवल के बढ़ने या घटने में। बट एक दिक्कत वाली बात यह है कि पिछले कुछ सालों में ना इतने सारे अब तो एनालिटिकल टूल्स आ गए हैं, पब्लिक भी और प्राइवेट भी, ये पता लगाने के लिए कि किस सोर्स से कितना पोल्यूशन हो रहा है। बट अभी भी जब पता है किस सोर्स से कितना पोल्यूशन हो रहा है तो अभी भी पोल्यूशन क्राइसिस को क्यों नहीं एड्रेस कर पा रही है सरकार? एक हफ्ते पहले तक बोल रहे थे कि पंजाब में जो स्टबल बर्निंग हो रही है वो रिस्पॉन्सिबल है पोल्यूशन के लिए, बट देखो अभी तो अभी जो एयर क्वालिटी इंडेक्स खराब हो गया है आजकल में, उसके लिए पंजाब की स्टबल बर्निंग रिस्पॉन्सिबल नहीं है, उसके लिए तो हाउस होल्ड सोर्सेज और सड़क के किनारे में जो डस्ट होती है, मिट्टी होती है, वो रिस्पॉन्सिबल है पोल्यूशन के बढ़ने के पीछे। ना अभी देखो दिवाली है, इकतीस अक्टूबर को दिवाली थी, इतने सारे दिन हो चुके हैं, कई बार दिवाली को दोषी ठहरा दिया जाता है कि दिवाली की वजह से पोल्यूशन बढ़ गया है। तो राइटर का कहने का पॉइंट ये है, बस ना ध्यान डाइवर्ट करने के लिए ना कई बार ऐसा होता है किसी ना किसी सोर्स को बलि का बकरा बना दिया जाता है और उसी के इर्द गिर्द पूरी डिबेट घूमती है। जबकि देखो सच्चाई ये है, अलग अलग सोर्सेज अलग अलग एमिशन में कंट्रीब्यूट करते हैं। अब जैसे स्टबल बर्निंग है, स्टबल बर्निंग को पूरी तरह से जिम्मेदार कई बार ठहराया जाता है क्योंकि पता है स्टबल बर्निंग अभी कुछ दिनों के लिए चलेगी, फिर बंद हो जाएगी और पूरी डिबेट खत्म हो जाएगी तब तक। लेकिन जैसे सड़कों के किनारे जो डस्ट होती है ये बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती है पोल्यूशन क्राइसिस में, लेकिन सड़कों को साफ करना मुश्किल है, तो इस वजह से सड़क किनारे जो डस्ट है इसको डिबेट में लाया नहीं जाता क्योंकि ये पूरे साल की प्रॉब्लम है, पूरे साल रहती है ना डस्ट तो।
हमारे जो लीडर्स हैं वो कितना ज़्यादा सीरियस हैं दिल्ली में पोल्यूशन क्राइसिस को एड्रेस करने के लिए। आप देखिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स हैं ना, वो या तो देखो महाराष्ट्र में इलेक्शंस के प्रचार के लिए गए थे, या फिर बाकू में ट्वेंटी नाइन्थ जो कॉन्फ्रेंस थी उसको अटेंड करने के लिए गए। दिल्ली में जो मिनिस्टर हैं गोपाल राय, वो फॉल्टी सैटेलाइट का डेटा जो है पंजाब का उसको शो कर रहे हैं कि देखो फायर कम हो गई है। अरे भाई अभी फायर रिस्पॉन्सिबल ही नहीं है पोल्यूशन के लिए। मतलब समझ गए, हर कोई अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहा है। वो क्लाउड सीडिंग बोल रहे हैं कि आर्टिफिशियल बारिश करवा देते हैं, उन्हें कोई हिसाब किताब नहीं है कितना खर्चा आ सकता है, आर्टिफिशियल बारिश से क्या नुकसान हो सकता है। मतलब समझ रहे हो आप, कुछ ना कुछ बोलना है बस कि हाँ हम कुछ कर रहे हैं। सीरियस ना देखो सेंट्रल गवर्नमेंट है, ना ही दिल्ली की सरकार सीरियस है, कोई सीरियस नहीं है। अदरवाइज तो देखो इतना गंभीर तरह की सिचुएशन है दिल्ली में, ये तो मतलब सबसे इंपॉर्टेंट काम होना चाहिए था एड्रेस करने के लिए, और लगातार हर साल होती है ये प्रॉब्लम। इवन देखो C Q A M, commission for air quality management, सबसे बड़ी बॉडी है, एपेक्स बॉडी है एनसीआर रीजन में पोल्यूशन को एड्रेस करने के लिए। लेकिन ये बॉडी भी तभी जागती है सिर्फ जब सुप्रीम कोर्ट धमकाती है इस बॉडी को, अदरवाइज ये बॉडी कुछ नहीं बोलती। साफ पता लगता है कि बॉडी थोड़ा बायस्ड होकर काम करती है, और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट जब धमकाती है तभी ये बॉडी कुछ जागती है, एक दो स्टेप लेती है, फिर वापस फिर से सो जाती है। जनता देखो खुद भी रिस्पॉन्सिबल है। जब ऐसे इश्यूज जनता के लिए मैटर ही नहीं करते, जनता को वोट ही धर्म के नाम पे देने हैं, जाति के नाम पे देने हैं, हवा खराब है, इतना ज़्यादा पोल्यूशन है, वोट देते वक्त जनता इन इश्यूज़ को कंसिडर ही नहीं करती, फिर पॉलिटिशियन भी इन्हें सीरियस नहीं लेंगे। जिस दिन जनता ने इन इश्यूज़ को सीरियस लेना स्टार्ट किया और इन इश्यूज़ के लिए पॉलिटिशियंस की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करनी स्टार्ट की, उस दिन फिर पॉलिटिशियंस इन इश्यूज़ को ज़्यादा सीरियस लेंगे। उन्हें पता है जनता वोट नहीं देगी, काम करना जरूरी है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, सेक्स वर्कर्स के मेंटल हेल्थ चैलेंजेस से संबंधित है। अपने सिलेबस में जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से और एथिक्स से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। शुरुआत में देखो इंट्रोडक्शन में ना एक वेब सीरीज का जिक्र किया जाता है, नेटफ्लिक्स की वेब सीरीज है हीरा मंडी, संजय लीला भंसाली ने इसे डायरेक्ट किया था। इसमें दिखाया जाता है किस प्रकार से जो तवाइफें हैं प्री इंडिपेंडेंस ईरा में, मतलब लाहौर में उनकी ज़िंदगी कैसे थी। लाहौर की रेड लाइट एरिया की कहानी है हीरा मंडी। तो वो बताते हैं, देखो जो सेक्स वर्कर्स हैं ना, बहुत सारे इश्यूज फेस करती हैं, जैसे anxiety, depression, post traumatic stress disorder, और बहुत सारी जो सेक्स वर्कर्स हैं वो सब्सटेंस यूज़ करने लगती हैं। लेकिन वो ये सब क्यों फेस करती हैं, वो ये सब मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स क्यों फेस करती हैं? देखो सबसे पहला रीज़न ये आता है कि उन्हें ना समाज से बाहर कर दिया जाता है, बहुत बड़ा स्टिग्मा एक अटैच हो जाता है सेक्स वर्कर्स के साथ में।
और स्टिग्मा जब अटैच हो जाता है ना उनके साथ में, तो समाज के लोग फिर उनसे कटने लगते हैं, उनसे डील नहीं करते। बेसिक एमिनिटीज़ मिलने में दिक्कत आती है। जैसे नॉर्मल सी बात है, सेक्स वर्कर्स को कोई घर किराए पे नहीं देता, तो वो ह्यूमन राइट से ना वंचित हो जाते हैं। जैसे बेसिक हेल्थ सर्विसेज उन तक नहीं पहुंच पाती। फिर दूसरा है वायलेंस, उन्हें क्लाइंट्स और कई बार तो पुलिस से भी फिजिकल और मेंटल वायलेंस का सामना करना पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट आर्टिकल में ये बोला जाता है, फिर देखो सेक्स वर्कर्स जो हैं बहुत इकोनॉमिक प्रेशर झेलती हैं, जैसे अपनी फाइनेंशियल मजबूरी के कारण वो एज ए सेक्स वर्कर काम करती हैं। इकोनॉमी की हमेशा अनसर्टेनिटी रहती है, कल क्या होगा कुछ नहीं पता, फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनका क्या होगा। तो इस प्रकार से ना अनेकों तरह का स्ट्रेस होता है और उसी से उसी का सामना करने के लिए कई बार नशे का सहारा वो लेती हैं। और सब्सटेंस अब्यूज से ना जो ये मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स है ना वो और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो ये एक हार्मफुल साइकिल बन जाता है। स्ट्रेस की वजह से सब्सटेंस अब्यूज़ किया, उसकी वजह से प्रॉब्लम्स और ज़्यादा बढ़ गई, फिर और ज़्यादा सब्सटेंस अब्यूज़ किया। तो इसलिए ना आर्टिकल ये सजेस्ट करता है कि देखो सेक्स वर्कर्स को भी ना comprehensive mental health services provide करने की आवश्यकता है। कोलकाता का एक एरिया है सोनागाची, सोनागाची एरिया में ना एक प्रोजेक्ट चल रहा है जिसमें ना सेक्सुअल हेल्थ वर्कर्स के मेंटल हेल्थ डेटाबेस को कंपाइल किया जा रहा है। तो राइटर बोलते हैं देखो और ज़्यादा रिसर्च की आवश्यकता है, दूसरे एरियाज पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। सरकार को रियलिटी मानते हुए सेक्स वर्कर्स के लिए सपोर्टिव पॉलिसीज बनानी चाहिए। अगर उन्हें लीगली प्रोटेक्ट किया जाएगा ना तो फिर देखो उन तक मेंटल हेल्थ सर्विसेज पहुंचेंगी, फिर उनके लिए सेफ स्पेसेस का निर्माण होगा। और इस, इस कंटेक्स्ट में ना पीयर सपोर्ट नेटवर्क का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। मतलब आपस में जब सेक्स वर्कर्स एक दूसरे को पीयर सपोर्ट दें, इसकी इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इस चीज़ के, इस चीज़ में भी अवेयरनेस फैलाने की आवश्यकता है। तो ये सारे पॉइंट्स हैं इस पूरे आर्टिकल में, मतलब जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो हमने डिस्कस कर लिए। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो न्यूयॉर्क टाइम्स का है, रशिया के लिए nuclear weapons as a bargaining chip से संबंधित है। अभी हाल ही में क्या हुआ, यूक्रेन रशिया वार को देखो हजार दिन पूरे हो गए और यूएस ने ना लॉन्ग रेंज की मिसाइल यूज करने की यूक्रेन को परमिशन दे दी। और उसी दिन रशिया ने क्या किया, अपना नया न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन जो है वो रिलीज किया, जिसमें उन्होंने ये बोला अगर देखो हमारी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी या फिर सोवरेनिटी को अगर कोई खतरा है तो हम न्यूक्लियर वेपन्स यूज करेंगे।
इवन ये भी बोल दिया नए न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन में कि अगर अगर देखो हमारे दुश्मन देश को कोई न्यूक्लियर पावर्ड कंट्री सपोर्ट कर रहा है, जैसे इस केस में यूक्रेन को यूके, फ्रांस और यूएस, ये सारे न्यूक्लियर पावर्ड कंट्री सपोर्ट कर रहे हैं, तो भी हम न्यूक्लियर वेपन्स यूज कर सकते हैं। मतलब आप समझिए कि जो थ्रेशोल्ड है ना न्यूक्लियर वेपन्स को यूज करने का, वो देखो पुतिन ने कम कर दिया है। मतलब न्यूक्लियर वेपन्स को यूज करने का जो खतरा है अब बढ़ गया है। बट देखो यूएसए ने इसे सीरियस नहीं लिया। जब रशिया ने अपना न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन चेंज किया तो यूएसए में जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो इस बात में ज़्यादा बिजी है कि ट्रंप प्रशासन में कौन-कौन मंत्री बनेगा, वो सारी डिस्कशंस जो इंडिया में भी होती है ना, नई सरकार जब बनती है तो वैसी डिस्कशन अब वहां पे भी चल रही है। तो उन्होंने इस रशिया के न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन को चेंज करने वाली चीज़ को ज़्यादा सीरियस नहीं लिया। बट देखो एक चीज़ राइटर बोलते हैं, अभी ना नौ देशों के पास में न्यूक्लियर वेपन्स हैं और दसवां देश जल्द ही ईरान बन सकता है। वो न्यूक्लियर वेपन हासिल करने के लिए पुरजोर कोशिश कर रहा है। अभी रशिया और चाइना के बीच में भी न्यूक्लियर कोऑपरेशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। इवन यूक्रेन जैसे देश, जब जब देखो यूएसएसआर के टुकड़े हुए थे ना, तो उसमें से एक यूक्रेन था और उस समय यूक्रेन के पास में न्यूक्लियर वेपन्स थे। बट देखो, बट इन्होंने ना अपने न्यूक्लियर वेपन्स रशिया को दे दिए। क्यों? क्योंकि रशिया, यूएस, इन सब देशों ने ना यूक्रेन की सिक्योरिटी की गारंटी दी थी कि भाई आपको न्यूक्लियर वेपन्स की क्या जरूरत है, आपको तो सुरक्षा हम देंगे। लेकिन अब यूक्रेन ना पछता रहा है, उसको लगता है कि यार 1994 में ना तिरानवे चौरानवे में न्यूक्लियर वेपन्स छोड़ने नहीं चाहिए थे, छोड़ के बहुत बड़ी गलती कर दी। तो ये सब चीजें देखो अब बाकी देश भी देख रहे हैं जिनको रिलेटिवली खतरा होता है, तो वो तो देखो अब न्यूक्लियर वेपन हासिल करने की कोशिश ज्यादा करेंगे। और देखो यूएसए और रशिया के बीच में ना न्यूक्लियर वेपन्स को लिमिट करने के लिए एक ट्रीटी है, न्यू स्टार्ट ट्रीटी। आने वाले पंद्रह महीनों में ना ये ट्रीटी एक्सपायर हो जाएगी, न्यू स्टार्ट ट्रीटी। फिर तो देखो कोई ट्रीटी ऐसी होगी ही नहीं जो रशिया और यूएस के बीच में हो और जो न्यूक्लियर वेपन्स को लिमिट करे। फिर तो जो आर्म रेस, ज़्यादा से ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स को इकट्ठा करने की रेस कोल्ड वार के दौरान चल रही थी, वो एक बार फिर से चल सकती है। इसीलिए तो कुछ लोग बोलने लगे हैं कि ये जो सिचुएशन है ये थर्ड वर्ल्ड वार की शुरुआत है। पुतिन का न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन को चेंज करना, यूएसए का अलाउ करना यूक्रेन को कि आप लॉन्ग रेंज मिसाइल यूज कर सकते हो रशिया में। लेकिन देखो एक अच्छी चीज़ ये है, ट्रंप जल्द ही सत्ता संभालने वाले हैं और ट्रंप ने ये बोला था जब मैं प्रेसिडेंट बनूंगा तो 24 घंटे के अंदर अंदर मैं इस युद्ध को खत्म कर दूंगा, रशिया यूक्रेन वार को। कैसे खत्म कर दूंगा? मैं रशिया को हथियार देना बंद कर दूंगा, सॉरी मैं यूक्रेन को हथियार देना बंद कर दूंगा। और यूक्रेन को जब देखो हथियार मिलेंगे ही नहीं तो वेस्ट की सपोर्ट के बिना यूक्रेन रशिया के अगेंस्ट युद्ध लड़ ही नहीं सकता, वो हार जाएगा। तो अब देखना ये होगा ट्रंप राष्ट्रपति की शपथ लेने वाले हैं, पद संभालने वाले हैं, तो वो क्या करते हैं? क्या वो यूक्रेन को सपोर्ट देना बंद कर देंगे, इससे वार खत्म हो जाएगा, फर्दर चलेगा, क्या होगा आगे देखने वाली बात है। लेकिन देखो इतना जरूर है, रशिया का ये थ्रेश होल्ड कम करना ये एक अच्छा संकेत नहीं है। इस प्रकार से देखो हमने काफ़ी सारे आर्टिकल्स डिस्कस किए। सबसे पहले आर्टिकल हमने डिस्कस किया यूरोपियन यूनियन का CBAM, जिसमें राइटर ना मेनली ये बोलते हैं इंडिया को ना अच्छे आर्गुमेंट्स देने चाहिए। इंडिया को ये बोलना चाहिए यूरोपियन यूनियन को कि भाई आपने तो पूरा टाइम लिया ट्रांजिशन के लिए, हमको कम टाइम दे रहे हो। सबसे पहला तो ये बोलना चाहिए। दूसरा ये बोलना चाहिए कि भाई ये प्रोडक्ट्स कंज्यूम तो आपके देश में हो रहे हैं और एमिशन के लिए आप हमें दोषी ठहरा रहे हो। तीसरा फिर राइटर ये भी बोलते हैं, यहाँ पे देखो ईबीए लगा देना चाहिए, मतलब डेवलपिंग कंट्री को भी यूरोपियन यूनियन से इंपोर्ट होने वाले माल पे टैक्स लगा देना चाहिए, ईबीए, जो चार चीज़ों को कंसीडर करे, relative per capita GDP, relative per capita emission, relative trade gain, relative avoided emission, ये सब। तो ये आर्टिकल हमने डिस्कस किया। फिर दिल्ली में पोल्यूशन वाला आर्टिकल हमने डिस्कस किया, किस प्रकार से पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। पिछले कुछ सालों में टेक्नोलॉजी अच्छी आ गई है, बहुत पैसे इन्वेस्ट किए हैं, लेकिन पोल्यूशन कम नहीं हो रहा है। सेंट्रल गवर्नमेंट सीरियस नहीं है, दिल्ली सरकार सीरियस नहीं है। सी ये वाला जो है ना C A Q M, commission for air quality management, ये जो है एनसीआर रीजन में सबसे बड़ी बॉडी है, सबसे इंपॉर्टेंट बॉडी है पोल्यूशन को एड्रेस करने के लिए। और ये भी तभी जागता है जब सुप्रीम कोर्ट धमकाता है इस बॉडी को, अदरवाइज ये बॉडी भी सो जाती है। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। फिर ये सेक्स वर्कर वाला आर्टिकल था जिसमें हमने डिस्कस किया था किस किस टाइप की प्रॉब्लम्स जो हैं वो सेक्स वर्कर्स फेस करती हैं, बहुत सारे मेंटल हेल्थ इशू से जूझती हैं, जैसे एंजाइटी, डिप्रेशन और पीटीएसडी, सब्सटेंस अब्यूज़, और क्यों झेलती हैं। समाज में देखो स्टिग्मा अटैच हो जाता है, बेसिक सर्विसेज नहीं एक्सेस कर पाती, आइसोलेशन हो जाता है, और इसके अलावा इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी रहती है, इस वजह से स्ट्रेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, सब्सटेंस अब्यूज़ होता है, तो ये हार्मफुल साइकिल चलता रहता है। तो लीगल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने की आवश्यकता है सरकार को, पीयर टू पीयर सपोर्ट की इंपॉर्टेंस बताई जाती है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने सेक्स वर्कर्स से संबंधित डिस्कस किया। क्वेश्चन देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करना है। एक क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है, ये पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन है, दो सौ पचास वर्ड्स में आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़िए। Thank you, thank you very much for discussion.